नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Himindia education चैनल पे। दोस्तों, एक बार फिर से Himindia education आपके लिए हिमाचल में जो न्यू JOB से रिलेटेड ओपनिंग हुई है, उनसे रिलेटेड अपडेट लेके आए हैं। तो इस वीडियो में हम लोग आपके साथ चार से पाँच विभिन्न नोटिफिकेशन शेयर करेंगे, जिसमें कि हिमाचल प्रदेश में विभिन्न विभिन्न कैटेगरी में जो है रेगुलर और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे और कुछ PRIVATE जॉब्स जो है आउट हुई है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे, तो इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर जरूर करें, ताकि जितने भी एस्पिरेंट हिमाचल प्रदेश में JOB की तलाश कर रहे हैं उनके तक ये वीडियो पहुंच सके। तो पहली जो नोटिफिकेशन हम लोग आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, ये अभी तक आपको हिमाचल प्रदेश के किसी भी चैनल पर नहीं मिलेगी। ये जो नोटिफिकेशन है, office of the chairman district legal services authority Chamba, जिला चंबा, हिमाचल प्रदेश की तरफ से जारी की गई है। उनतीस अगस्त 2023 की ये एडवर्टाइजमेंट रहेगी, जिसमें कि इनकी इनकी तरफ से एडवर्टाइजमेंट आउट की गई है पीएन की एक पोस्ट के लिए। इसमें जो है अठारह से पैंतालीस साल के व्यक्ति जो है एलिजिबल रहेंगे और कोई भी इंडियन सिटीजन्स जो है इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होगा। तो अब बात करते हैं इसमें कि सैलरी आपकी कितनी रहेगी। सैलरी की बात करें तो तीन सौ पचहत्तर रुपये पर डे के हिसाब से आपको दिए जाएंगे और एज़ पर गवर्नमेंट जैसे जैसे अब यहाँ हिमाचल प्रदेश में मिनिमम वेजेस को इंक्रीज़ किया जाएगा, उसी प्रकार से जो है इसमें भी सैलरी आपकी इंक्रीज़ होती रहेगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिर्फ मैट्रिक पास अभ्यर्थी इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखी है वो आपके पास मैट्रिक पास होनी चाहिए। ड्यूटीज़ के बारे में भी इसमें बताया गया है कि क्या-क्या जो है पीएन की इसमें ड्यूटीज़ रहेगी और इस पोस्ट को जो है प्योरली टेम्परेरी बेसिस पे जो है भरा जा रहा है, जिसमें कि स्टार्टिंग में इनिशियली आपको इनको जो है इकतीस मार्च 2024 के लिए जो है फिल किया जा रहा है। अप्लाई करने के प्रोसेस के बारे में आपको बता देते हैं कि इसका जो अप्लाई करने का प्रोसेस रहेगा वो ऑफलाइन रहेगा। ऑफलाइन जो है आप इनकी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें कि आपको अपने एक एप्लीकेशन और साथ में सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट जो है, जिसमें आपके एज, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस के बारे में बताया गया हो, साथ में self attested passport size photograph हो, इसको जो है आपको district legal services authority Chamba के नाम पे जो है भेजना होगा। एड्रेस जो है near old SBI building Chamba town रहेगा और इसमें जो डॉक्यूमेंट पहुंचने की आपकी लास्ट डेट रहेगी वो ग्यारह सितंबर 2023 रहने वाली है। पाँच बजे तक जो है आपके डॉक्यूमेंट वहाँ पे पहुँच जाने चाहिए, अन्यथा आपके जो डॉक्यूमेंटेचर है या आपका कैंडिडेचर है वो इनकी तरफ से रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट होंगे वो फाइनल इंटरव्यू के दौरान जो है आपके चेक किए जाएंगे। अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस की जो इनकी तरफ से आउट की गई है। इंस्ट्रक्शन में ये बताया गया है कि इसमें जो इंटरव्यू आपकी वो चौदह सितंबर को ही जो है chamber of secretary district legal service authority Chamba में जो है कंडक्ट करवाई जाएगी, यानी कि जो ग्यारह सितंबर तक कैंडिडेट अप्लाई करेंगे चौदह सितंबर को उनकी इंटरव्यू होगी। इंटरव्यू की जो टाइमिंग है वो शार्प टेन ए एम रहेगी। इसके बाद जो है किसी कैंडिडेट को जो है एंटरटेन नहीं किया जाएगा। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट आपको जो है साथ में लेके आने पड़ेंगे। किसी प्रकार का सेपरेट इंटीमेशन लेटर जो है नोटिस कैंडिडेट को नहीं दिया जाएगा। डायरेक्ट चौदह सितंबर को इंटरव्यू शेड्यूल की गई है। अपॉइंटमेंट जो है वो On the basis of viva या पर्सनल इंटरव्यू रहेगी, जो कि सिलेक्शन कमेटी की तरफ से कंडक्ट करवाया जाएगा। किसी प्रकार का टी ए डी ए आपको इसमें आने के लिए नहीं दिया जाएगा। अब बात करते हैं अगली नोटिफिकेशन की। अगली नोटिफिकेशन जो है सॉफ्ट ब्रेन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी घुमारवीं की तरफ से आउट की गई है। इनकी तरफ से वैकेंसी आउट की गई है आईटी फैकल्टी या लैब अटेंडेंट की पोस्ट के लिए, जिसमें कि फ्रेशर या एक्सपीरियंस बहुत कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन इनकी तरफ से B C A, M C A, P G D C A, B tech, M tech in computer science रखी गई है। सैलरी की बात करें तो 10 से बीस हज़ार के बीच में सैलरी दी जाएगी। कॉन्टैक्ट नंबर पे जो है आप अधिक जानकारी इनकी तरफ से ले सकते हैं। अगली पोस्ट की बात करें तो अगली पोस्ट जो है हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट शिमला की तरफ से जारी की गई है। इनकी तरफ से जो है विभिन्न पोस्टें जारी की गई है रेगुलर बेसिस पे, जिसमें कि स्टेनोग्राफर, ट्रांसलेटर और उसके साथ साथ assistant programmer, driver, clerk cum proof reader, सफाई कर्मचारी, माली, इन सभी के लिए जो है वैकेंसीज आउट की गई है। इसमें जो है अलग अलग क्वालिफिकेशन अलग अलग कैटेगरी के लिए रखी गई है। इसकी कंप्लीट पीडीएफ जो है आप हमारे official page Himindia education से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारी official website W W W dot him dash India dot com से भी जो है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पे भी हमने जो है इसकी कंप्लीट जानकारी अपलोड कर दी है। अगली नोटिफिकेशन की बात करें तो अगली जो नोटिफिकेशन है रीजनल employment exchange शिमला की तरफ से जारी की गई है। इनकी तरफ से 6 सितंबर 2023 को जो है दो कंपनियों की इंटरव्यू ऑर्गेनाइज करवाई जा रही है, जिसमें कि आपकी प्रोजेक्ट मैनेजर, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट और full stack web developer, mobile developer, game developer और जो है इसमें थ्री डी आर्टिस्ट की वैकेंसी आउट की गई है। सैलरी जो है इसमें 15 से 40,000 के बीच में दी जाएगी। B C A, M C A, B tech I T इसमें क्वालिफिकेशन रखी गई है। 20 से 35 साल के बीच में आई होनी चाहिए। 11 बजे इसमें जो है आपके इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरी जो है एक्सेल में मार्केटिंग कॉरपोरेशन खालिनी शिमला की तरफ से आउट की गई है। इनकी तरफ से field engineer, business development manager, office coordinator की वैकेंसी आउट की गई है। Salary as per government norms रहेगी। 20 से 30 साल के कैंडिडेट इस इंटरव्यू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप इनके दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर इन्हें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों जो लास्ट इंटरव्यू है इसमें ये जो है आपकी कल के दिन 1 सितंबर को कंडक्ट कराई जाएगी और ये इंटरव्यू जो है employment exchange ऊना की तरफ से आउट की गई है। इसकी भी फ़ोटो जो है हमने अपने Facebook page Himindia education पे अपलोड कर दी है, तो इसकी जानकारी भी जो है आप वहां पे ले सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको जो है हमारे Himindia education YouTube channel पे भी और हमारे Facebook page Himindia education पे भी मिल जाएगी। इसको अधिक से अधिक आप हमारे दोनों चैनल पे शेयर ज़रूर करें ताकि सभी एस्पिरेंट के तक जो है ये नॉलेज पहुँच सके। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching Himindia education.